Hello students, how are you? बच्चों, आज hindi की कक्षा में आप सबका स्वागत है। सभी बच्चे अपनी पुस्तक व्याकरण भारती, रफ कॉपी और पेंसिल लेकर बैठ जाइए और आज के सेशन को ध्यानपूर्वक अटेंड करें। बच्चों, आज हमारा पढ़ने का विषय है विलोम शब्द, जिन्हें english में OPPOSITE WORDS कहते हैं, यानी उल्टे अर्थ वाले शब्द। इनको विपरीतार्थक शब्द भी कहते हैं। तो बच्चों, जो शब्द हमें उल्टा अर्थ बताते हैं उन्हें विलोम शब्द कहा जाता है। तो आओ पहले हम कुछ उदाहरणों द्वारा इसे समझने का प्रयास करते हैं। जैसे यहाँ पर कुछ चित्र दिए गए हैं। देखो बेटा, ये कौन सा चित्र है? ये एक करेले का चित्र है। करेले का स्वाद कैसा होता है? कड़वा। और अनार का स्वाद कैसा होता है? मीठा। इसका मतलब कि कड़वा शब्द का विलोम शब्द है मीठा, यानी ये इसका उल्टा अर्थ बता रहा है। यहाँ पर दो गिलास हैं, इनमें पानी है। इस गिलास में ज्यादा पानी है, इस गिलास में थोड़ा पानी है। तो ज्यादा का विलोम हुआ थोड़ा। यहाँ पर पक्षी का रंग काला है और खरगोश का रंग है सफेद। तो इसका मतलब है कि काला का विलोम शब्द है सफेद। तो बच्चों, इन चित्रों को देखकर और इन शब्दों को पढ़कर हमने ये जाना कि ये शब्द हमें एक दूसरे का उल्टा अर्थ बता रहे हैं। तो जो शब्द हमें उल्टा अर्थ बताते हैं उन्हें विलोम शब्द कहा जाता है। तो आओ बच्चों, अब हम अपनी पुस्तक व्याकरण भारती के पाठ 10 शब्द भंडार के टॉपिक विलोम शब्द का अध्ययन करेंगे। तो सभी बच्चे अपनी पुस्तक व्याकरण भारती का पेज नंबर 67 निकाल लें। विलोम शब्द, जैसा कि हमने पहले ही पढ़ा था, एक दूसरे से उल्टा अर्थ बताने वाले शब्दों को विलोम या विपरीतार्थक शब्द कहते हैं। तो बच्चों, यहाँ पर कुछ शब्द दिए गए हैं, हम इसका अध्ययन करेंगे। अग्रज, अग्रज यानी बड़ा भाई, बिग ब्रदर, और उसका विलोम है अनुज यानी छोटा भाई, स्मॉल ब्रदर। आजाद, आजाद यानी फ्री, और उसका ऑपोजिट विलोम हुआ गुलाम। एक, अनेक, अपना, पराया, खोना, पाना। गुरु, गुरु यानी टीचर, ग को छोटा उ, र को छोटा उ, गुरु, गुरु का विलोम है शिष्य, शिष्य यानी स्टूडेंट, श को छोटी ई, आधा श षटकोण य, शिष्य। नेक्स्ट धनी, धनी यानी रिच, धनी का विलोम है निर्धन, निर्धन यानी गरीब, जिसको हम कहते हैं पुअर। न को छोटी ई, ध के ऊपर रेफ, न, निर्धन। नेक्स्ट नीचा, ऊंचा, बड़ा ऊ ऊपर चाँद बिंदु च को आ, ऊँचा। नेक्स्ट पालतू। पालतू यानी डोमेस्टिक। पालतू का विलोम है जंगली। ज के ऊपर बिंदी ग ल को बड़ी ई, जंगली यानी वाइल्ड। बढ़ना, घटना, पाप, पुण्य, भारी, हल्का, ऊँचा, नीचा। देखो बेटा, यहाँ पर हमने ऊँचा से नीचा विलोम शब्द पढ़ा और यहाँ पर हमने पढ़ा था नीचा का विलोम शब्द ऊँचा। आगे योग्य, य को छोटा ओ आधा ग य, योग्य यानी कैपेबल, उसका विलोम शब्द है अयोग्य। नेक्स्ट लाभ, लाभ यानी प्रॉफिट। नेक्स्ट लाभ का विलोम होता है हानि, हको आ नको छोटी ई, हानि यानी लॉस। अंधेरा का विलोम उजाला। वीर, वीर यानी ब्रेव, वीर का विलोम शब्द है कायर, कायर यानी कावर्ड। नेक्स्ट इज सरल, सरल का विलोम है कठिन, कठिन यानी मुश्किल। नेक्स्ट इज उदय, उदय यानी राइज, उदय का विलोम है अस्त, अ आधा स त, अस्त यानी सेट। स्पष्ट, आधा स प आधा श ट, स्पष्ट, स्पष्ट यानी क्लियर, स्पष्ट का विलोम है अस्पष्ट। नेक्स्ट इज शांत, शांत यानी साइलेंट, शांत का विलोम है अशांत। आगे बच्चों आकाश, आकाश का विलोम है पाताल। नेक्स्ट इज उठना, उठना से बैठना। सोना, सोना का विलोम है जागना। खाली, खाली का विलोम है भरा। नेक्स्ट इज गहरा, गहरा यानी डीप, गहरा का विलोम है उथला। नेक्स्ट इज ग्रामीण, ग्रामीण यानी विलेजर, ग के पैर में र आ म को बड़ी ई ण, ग्रामीण, ग्रामीण का विलोम शब्द है शहरी। नेक्स्ट इज धर्म, ध म के ऊपर रेफ, धर्म, धर्म का विलोम शब्द है अधर्म। नेक्स्ट इज न्याय, न्याय मीन्स जस्टिस, न्याय का ऑपोजिट है अन्याय। आगे पुरस्कार, पुरस्कार यानी प्राइज, पुरस्कार विलोम शब्द है दंड, दंड यानी पनिशमेंट। नेक्स्ट इज शत्रु, शत्रु का विलोम है मित्र। आगे यश, यश यानी फेम, यश का विलोम शब्द है अपयश। नेक्स्ट इज मीठा, मीठा से कड़वा। आगे युद्ध, य को छोटा उ, द के पैर में हलंत, ध, युद्ध, युद्ध का विलोम शब्द है शांति यानी पीस। नेक्स्ट इज राजा, राजा का विलोम शब्द है रंक, रंक यानी दरिद्र यानी गरीब, पुअर। आगे लायक, लायक का विलोम शब्द है नालायक।
आगे असली, असली यानी रियल, असली का विलोम है नकली। नेक्स्ट इज सफल, सफल यानी सक्सेसफुल, सफल का विलोम शब्द है असफल। नेक्स्ट इज सही, सही का विलोम शब्द गलत। नेक्स्ट इज सुगम, सुगम यानी रीचेबल, यहाँ पर हम आसानी से पहुंच सकते हैं। उसका ऑपोजिट है दुर्गम, दुर्गम यानी जहां पहुंचा ना जा सके। द को छोटा उ, ग के ऊपर एफ, म, दुर्गम। नेक्स्ट इज स्वतंत्र, स आधा स व त के ऊपर बिंदी त्र, स्वतंत्र यानी फ्री। इसका विलोम है परतंत्र, पर पर त के ऊपर बिंदी त्र, परतंत्र यानी गुलाम, स्लेव। नेक्स्ट इज शुद्ध, श को छोटा उ, द के पैर में हलंत ध, शुद्ध यानी प्योर। शुद्ध का विलोम शब्द है अशुद्ध। तो बच्चों, आज हमने अपने विलोम शब्द टॉपिक का अध्ययन किया। आप सभी इन विलोम शब्दों को अपनी कॉपी पर लिखकर इसकी दोहराई करेंगे। अगले टॉपिक के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए गुड बाय।